मणिमहेश यात्रा पर आए श्रद्धालु व टैक्सी चालक भिड़े, जमकर चले लात घूंसे। वाहन चालक के साथ किराए को लेकर हुई थी बहस। विकासखंड गगरेट के टटेड़ा गाँव में एक युवक से मारपीट कर उसकी सोने की चेन व चार हजार दो सौ रुपये छीनकर ले जाने का एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। युवक टटेड़ा गाँव में अपने दोस्त से मिलने गया था। छलक आई आँखें जब सीएम को याद आया गुजरा जमाना। कॉलेज के दिनों को याद कर भावुक हुए मुख्यमंत्री। एचपीएसएससी फर्जीवाड़े में विजिलेंस को मिली बड़ी कामयाबी। फरार पूर्व आईएएस कटवाल गिरफ्तार। इससे पहले कटवाल कोर्ट से पांचवी मोहलत मिलने के बाद भी आत्मसमर्पण नहीं कर रहे थे। मंगलवार को विजिलेंस की टीम ने दोषी को ऊना से गिरफ्तार कर लिया। ऊना में सब जूनियर राष्ट्रीय जूडो प्रतियोगिता के समापन अवसर पर बोले ग्रामीण विकास मंत्री वीरेंद्र कंवर की प्रदेश में खेलों को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री खेल विकास योजना के अंतर्गत प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में एक खेल का मैदान विकसित किया जाएगा। मंगलवार को सीएम ने बल्लभ कॉलेज मंडी में क्लस्टर यूनिवर्सिटी के भवन का शिलान्यास किया। यह भवन 16 करोड़ की लागत से तैयार किया जाएगा। शुरुआती दौर में इसमें मंडी, सुंदरनगर, पधर और बासा के कॉलेज शामिल होंगे, जबकि निकट भविष्य में कुल्लू और लाहौल स्पीति जिलों के कॉलेज भी इसमें जोड़े जाएँगे। मंडी में दो रूटों पर शुरू हुई मुद्रिका बस सेवा, सांसद रामस्वरूप शर्मा ने हरी झंडी देकर किया रवाना। थाना इंदौरा के अंतर्गत आते गाँव टांडा में दो घरों में सेंध लगाकर लाखों रुपए के गहने व नकदी चोरी। डीएसपी साहिल अरोड़ा ने बताया कि गाँव टांडा में मक्खन दीन सुपुत्र रोशन दीन के घर में पिछले कमरे में सेंध लगाकर चोरों ने सत्तर हजार रुपए की नकदी व दो लाख रुपए के गहने व घुन दीन सुपुत्र श्री मूसा दीन के घर सेंध लगाकर एक लाख रुपए की नकदी जो उसने ट्राली लेने हेतु रखे हुए थे व 750 ग्राम चांदी के गहने व 80 ग्राम सोना ले उड़े। हिमाचल की बेटी मोस्ट पॉपुलर शो कौन बनेगा करोड़पति से लखपति बनकर लौटी है। राजधानी शिमला के ठियोग की प्रीति किमटा सोमवार को केबीसी की हॉट सीट पर बैठी और बिग बी के मुश्किल सवालों के जवाब भी दिए। प्रीति ने गेम में छह लाख चालीस हजार की राशि जीती।
नाहन शहर में लखदाता पीर से समीप लालटेन चौक पर हिमाचल पथ परिवहन निगम की बस एचपी तिहत्तर दस इक्यासी की टक्कर से घायल बच्ची ने देर रात दम तोड़ दिया। पीजीआई ले जाते समय ही बच्ची की मौत हो गई। पुलिस ने मंगलवार को बच्ची के शव का पोस्टमार्टम करवा के परिजनों को सौंप दिया है। चंबा ज़िले के जनजातीय क्षेत्र पांगी स्थित किलाड़ बस अड्डे के पास दो युवक पाँव फिसलने से गहरी खाई में गिर गए। इस दर्दनाक हादसे में एक युवक की मौत हो गई, जबकि दूसरा युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। चंबा विकासखंड महिला की ग्राम पंचायत बंदला में एक व्यक्ति को घर लौटते समय रिछ ने हमला करके बुरी तरह से जख्मी कर दिया। गंभीर हालत में उसे इलाज के लिए मेडिकल कॉलेज लाया गया। उन्हें सिर, जांघों और पेट पर गहरे जख्म आए हैं। हिमाचल प्रदेश में निजी बस ऑपरेटर यूनियन की हड़ताल दूसरे दिन भी जारी रही। बस ऑपरेटर यूनियन के राज्य कार्यकारिणी के सदस्यों और पदाधिकारियों ने मंगलवार के दिन शाम के समय लोक निर्माण विभाग विश्राम गृह सुंदरनगर परिसर में एकत्रित हुए और अपनी मांगों को लेकर जोरदार नारेबाजी की।